Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंदेल शासक मदनवर्मा एवं परमर्दिदेव के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, चंदेल शासकों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ा दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और चंदेलों के बारे में वीडियोस देख सकते हैं। और हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियो को बार बार देखें और एग्जाम की तैयारी अच्छे से करें। तो चलिए पढ़ते हैं चंदेल शासक मदनवर्मा एवं परमर्दिदेव का इतिहास। चंदेल शासक मदनवर्मा। चंदेल शासक पृथ्वीवर्मन का पुत्र मदनवर्मा चंदेल वंश का शक्तिशाली शासक था। कालंजर, अगासी, खजुराहो, अजयगढ़, महोबा, मऊ आदि से उसके पंद्रह लेख तथा कई स्थानों से स्वर्ण एवं रजत सिक्के मिले हैं। लेखों की प्राप्ति स्थानों से पता चलता है कि बुंदेलखंड के चारों प्रमुख स्थान कालिंजर, खजुराहो, अजयगढ़ तथा महोबा में चंदेल सत्ता पुनः स्थापित हो गई थी। मऊ लेख से पता चलता है कि मदनवर्मा ने ही चेदी तथा परमार राजाओं को परास्त किया तथा काशी के राजा को भयभीत किया। उसके द्वारा पराजित चेदी राजा यशकर्ण का पुत्र गया कर्ण जो एक हजार इक्यावन ईस्वी में था। काशी के बारे में कहा गया है कि वहाँ का राजा सदा अपना समय मैत्रीपूर्ण व्यवहार में व्यतीत करता है। इसकी पहचान गहड़वाल नरेश गोविंद चंद्र से की गई है। मदनवर्मा ने झांस तथा बांदा स्थित परमार साम्राज्य के कई स्थानों को अपने नियंत्रण में ले लिया था। इसके परिणाम स्वरूप गुजरात के चालुक्यों के साथ उसका संघर्ष होना अनिवार्य हो गया था। इस समय गुजरात का शासक जय सिंह सिद्धराज था। कीर्ति कौमुदी से पता चलता है कि वह परमारों की राजधानी धारा को जीतता हुआ कालंजर तक चढ़ गया, जहां उसे मदनवर्मा से संधि करके वापस लौटना पड़ा। कालंजर लेख में कहा गया है कि मदनवर्मा ने गुर्जर नरेश को क्षण भर में उसी प्रकार पराजित कर दिया जिस प्रकार कृष्ण ने कंस को किया था। इस प्रकार मदनवर्मा ने अपनी विजयों द्वारा प्राचीन चंदेल साम्राज्य के सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर पुनः अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। पंवार, जो रीवा क्षेत्र में आता है, से प्राप्त उसके सिक्कों के ढेर से सूचित होता है कि बघेलखंड का एक बड़ा भाग भी उसके अधिकार में आ गया था। एच सी राय के शब्दों में उसका साम्राज्य एक ऐसे त्रिभुजाकार रूप में बढ़ गया जिसके आधार पर निर्माण विंध्य, भांडीर तथा कैमूर की पर्वत श्रेणियां करती थी तथा यमुना और बेतवा नदियां उसकी दो भुजाएं थी। ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी में मदनवर्मा का निधन हो गया था।
ठीक है, तो ये तो था चंदेल शासक मदनवर्मा। अब हम पढ़ेंगे चंदेल शासक परमर्दिदेव अर्थात परमल का इतिहास। चंदेल लेखों में मदनवर्मा के बाद परमर्दि का नाम मिलता है, उसे तत्पदानुध्यात कहा गया है। इससे पता चलता है कि मदनवर्मा का तात्कालिक उत्तराधिकारी परमर्दि ही हुआ था, लेकिन परमर्दि के बघेरी प्रस्तर लेख में दोनों के बीच यशोवर्मन के नाम का उल्लेख मिलता है। यशोवर्मन का शासनकाल अल्प रहा था, उसके बाद उसका पुत्र परमर्दि गद्दी पर बैठा था। परमर्दि चंदेल वंश का अंतिम महान शासक था, जिसने ग्यारह सौ पैंसठ ईस्वी से बारह सौ तीन ईस्वी तक राज्य किया। उसके कई लेख तथा सिक्के प्राप्त हुए हैं। इनसे पता चलता है कि वह एक विस्तृत प्रदेश का स्वामी था। चंदेल वंश के लेखों से उसके समय की किसी भी राजनीतिक घटना की जानकारी प्राप्त नहीं होती है। समकालीन साहित्यिक कृतियों से पता चलता है कि परमर्दि तथा चाहमान वंश के प्रसिद्ध शासक पृथ्वीराज तृतीय के बीच शत्रुता थी। पता चलता है कि पृथ्वीराज ने परमर्दि को कई युद्धों में बुरी तरह पराजित कर दिया था। पृथ्वीराज रासो, परमाल रासो, आल्हाखंड आदि ग्रंथों से परमर्दि के राज्य पर पृथ्वीराज के आक्रमण तथा उसके पराजित किए जाने की सूचना प्राप्त होती है। पता चलता है कि आल्हा तथा उद्दल नामक चंदेल सेना के दो वीर सेनानायक थे, जिन्होंने पृथ्वीराज के विरुद्ध लड़ते हुए अपनी जान गंवाई थी। पृथ्वीराज ने महोबा पर आक्रमण कर परमर्दि को पराजित कर महोबा पर अधिकार कर लिया था। महोबा पर उसका अधिकार मदनपुर लेख, जो ग्यारह सौ बयासी ईस्वी का है, से भी पुष्ट होता है। गहड़वाल नरेश जयचंद्र ने भी परमर्दि की सहायता की थी। पृथ्वीराज तृतीय ने चंदेल राज्य के पश्चिमी भागों पर अधिकार कर लिया था। बारह सौ तीन ईस्वी में कुतुबुद्दीन ने परमर्दिदेव को पराजित कर कालंजर के दुर्ग पर अधिकार कर लिया। कालंजर के दुर्ग में ही परमर्दिदेव की मृत्यु हो गई थी। फरिश्ता के विवरण से पता चलता है कि उसके स्वयं के मंत्री अजय देव ने उसकी कायरता से चिढ़कर उसकी हत्या कर दी। परमर्दि के बाद उसके पुत्र त्रैलोक्यवर्मन ने कुछ समय तक कालिंजर पर अधिकार बनाए रखा। अजयगढ़ के एक प्रस्तर लेख में त्रैलोक्यवर्मन की तुलना विष्णु से की गई है तथा कहा गया है कि उसने तुरुष्कों द्वारा समुद्र के डुबोई गई पृथ्वी का उद्धार किया था। इससे पता चलता है कि त्रैलोक्यवर्मन एक शक्तिशाली राजा था, किंतु उसके राज्य पर बारह सौ बत्तीस ईस्वी में तुर्कों ने आक्रमण कर भारी लूटपाट की थी।
त्रैलोक्यवर्मन के बाद क्रमशः वीरवर्मन तथा भोजवर्मन राजा हुए, जिनकी उपलब्धियां नगण्य हैं। तेरहवीं शताब्दी तक चंदेल राज्य का अस्तित्व बना रहा। अंततः 1305 ईस्वी में चंदेल राज्य का दिल्ली सल्तनत में, चंदेल जो राज्य था उसको दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। चंदेल शासनकाल में कला की उन्नति। चंदेल राजाओं का शासनकाल कला की उन्नति के लिए अत्यधिक प्रसिद्ध है। इस युग के कला के इतिहास प्रसिद्ध उदाहरण आज भी खजुराहो, जो छतरपुर मध्य प्रदेश में विद्यमान है। यहाँ लगभग तीस मंदिर खड़े हैं जो विष्णु, शिव तथा जैन तीर्थंकरों की उपासना में निर्मित कराए गए हैं। मंदिरों में कंडारिया महादेव का मंदिर सर्वाधिक प्रसिद्ध है। मंदिर के गर्भगृह में शिव, गणेश तथा प्रमुख हिंदू देवियों की मूर्तियां बनी हैं। यहाँ अनेक प्रमुख मंदिरों में जगदम्बिका मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर, विश्वनाथ मंदिर तथा पार्श्वनाथ का मंदिर विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। सभी मंदिरों के भीतरी तथा बाहरी दीवारों पर अनेक भव्य मूर्तियां उत्कीर्ण की गई हैं। देवी देवताओं के अलावा अनेक अप्सराओं, नायिकाओं तथा सामान्य नारियों की मूर्तियां भी खजुराहो से प्राप्त होती हैं। कुछ मूर्तियां अत्यंत अश्लील हो गई हैं जो धर्म पर तांत्रिक विचारधारा के प्रभाव को व्यक्त करती हैं। समग्र रूप से खजुराहो की कला अत्यंत प्रशंसनीय है। यह चंदेल नरेशों की अमर कीर्ति का प्रतीक है। ठीक है, तो देखिए ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और जो चंदेल शासक हैं उनके बारे में कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो एग्जाम की दृष्टि से टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।